नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9news। भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष और बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ यहां पर दिल्ली पुलिस ने चार्जशीट दायर की है और जिसमें कहा गया है कि यहां पर बृजभूषण शरण सिंह ने छेड़खानी की है और उनके ऊपर केस चलाया जाए, जिसमें अब उनको कोर्ट तक जो है घसीटा जा सकता है और कहीं ना कहीं बड़ी कार्रवाई बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ हो सकती है। अब देखा जाए तो बचने का कोई रास्ता यहां पर बृजभूषण शरण सिंह के पास अब नजर नहीं आता, लेकिन यहां पे क्या देखा जा रहा है कि इनके हौसले तो अब और भी बुलंद होते जा रहे हैं। पत्रकारों से बदसलूकी करते हैं, जनता से यहां बदसलूकी करती हुई दिखाई देती है। ये पूरी जो मीडिया, जो मोदी प्रशासन है, किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा सरकार के जो मंत्री हैं, किस तरीके से बदसलूकी करते हैं और खुद जो इतने बड़े संगीन आरोप जिस व्यक्ति के ऊपर लगे हैं बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ, वो भी किस तरीके से मीडिया कर्मियों से बदसलूकी करता हुआ नजर आता है, वो सबके सामने जगजाहिर है। और इससे पहले भी जो बिगड़े बोल बृजभूषण शरण सिंह के देखे गए हैं वो किसी से छुपे नहीं हैं। लेकिन अब इस वक्त यहाँ पर प्रियंका गांधी जो लगातार पहलवानों का समर्थन कर रही थी, उनके साथ वहां आंदोलन में भी वो गई थी और मिलकर पहलवानों के साथ आवाज उठाई थी और लगातार पहलवानों के साथ बनी हुई थी। अब उन्होंने भी इसके ऊपर टिप्पणी की है और मैं आपको पढ़ के बताऊंगा कि उन्होंने क्या ट्वीट जो है क्या है। उन्होंने एक ट्वीट किया जब ये चार्जशीट दायर की गई तो यहाँ पे प्रतिक्रिया देखा गया कि कई बड़े नेताओं की यहाँ पर प्रतिक्रिया सामने आई, चाहे वो प्रियंका गांधी हों, चाहे वो अन्य नेता हों, चाहे वो सुप्रिया श्रीनेत हो। और कांग्रेस पार्टी के कार्यालय में जो है इसको लेकर एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, जहां पर पूरी तरीके से मोदी सरकार को घेरा गया और कहा गया कि प्रशासन सिर्फ गुंडों को बचाने में लगा हुआ है, ना कि पहलवानों को इंसाफ दिलाने में। मैं आपको ये ट्वीट पढ़ के बताऊंगा, इसमें प्रियंका गांधी क्या कहती हैं। उनका कहना है कि कानून और नैतिकता कहती है कि महिलाओं के साथ अत्याचार करने वाले आरोपी को उसके पद से हटाया जाए, निष्पक्ष जांच हो, गिरफ्तारी हो और अदालत उसे अदालत से उसे सजा दिलवाई जाए। लेकिन भाजपा सरकार देश का मान बढ़ाने वाली महिला खिलाड़ियों के साथ अत्याचार करने वाले आरोपी को बचाती नजर क्यों आ रही है? मामले को दबाया क्यों जाता है? जांच मामले को रफा दफा क्यों किया जाता है? पूरी सरकार इस मामले पर मौन क्यों है? और देखा यही गया है कि पूरा प्रशासन, आप देखा होगा कि आपने निर्मला सीतारमण, स्मृति ईरानी, जब भी कांग्रेस का कोई नेता या कोई अन्य व्यक्ति जरा सी भी टिप्पणी कर दे या फिर आ, कोई ऐसा केस सामने बाहर आ जाए जिसमें आरोपी कांग्रेस के कोई नेता हो, तो आप लगातार देखते होंगे कि महिला सशक्तिकरण की बात करती हैं, इनके नेता जो महिला मंत्री हैं सड़कों पर आ जाती हैं। लेकिन जब उनके ही मंत्री के खिलाफ, उनके ही सांसद के खिलाफ यहाँ पर केस होता है तो किस तरीके से आपने वो ऑडियो विजुअल्स देखे होंगे कि मीडिया कर्मियों के साथ बदसलूकी होती है। जब मीडिया वाले सवाल पूछते हैं तो आ, कई सारे मंत्री जो है दुम दबाकर भाग जाते हैं। मैराथन की दौड़ जो है यहाँ पर लग जाती है। मीडिया कर्मियों का माइक देखते ही सुखबुगाहट सी जो है पूरे मंत्रिमंडल में हो जाती है कि अब न जाने क्या पूछ लें। और लगातार यही कोशिश जो है बृजभूषण शरण सिंह को बचाने की करी जा रही है पूरे प्रशासन की तरफ से कि जो है बचाया जाए, क्योंकि वोट बैंक जरूरी है यहाँ पर, देश का और महिला पहलवानों का सम्मान जरूरी नहीं है। ये वही पीएम मोदी हैं जो ऑन कैमरा कहते हैं कि तुम तो मेरी बेटी जैसी हो, मैं तुम्हें दुख में नहीं देख सकता, लेकिन जब उनके नेता के ऊपर ही इतने बड़े आरोप लगते हैं तो मौन बैठ जाते हैं। 28 मई के वो दृश्य आपको याद होंगे कि किस तरीके से पहलवानों के साथ बदसलूकी दिल्ली पुलिस करती हुई नजर आई। वहां पर भी जो है साहिब पूरी तरीके से मौन नजर आते हैं। आ, लेकिन चुनावी यात्रा लगातार बेदस्तूर जारी रहती है, उनकी भी जारी रहती है और जिनके ऊपर आरोप लगे हैं बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ उनकी भी लगातार जो है रैलियां जारी रहती हैं, क्योंकि वोट बैंक नहीं जाना चाहिए। भले ही पूरी जनता त्रासदी से गुजर रही हो, चाहे पहलवानों के ऊपर क्या बीत रहा हो, किसानों के ऊपर क्या बीत रहा हो, लेकिन वोट बैंक हाथ से नहीं जाना चाहिए। लेकिन अब यहाँ पर बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर जो है पूरी तरीके से सिकंजा दिल्ली पुलिस और अब यहाँ पर अदालत भी कसने वाली है और बड़ी सजा यहाँ पर जो है बृजभूषण शरण सिंह को हो सकती है और महिला पहलवानों को उनका इंसाफ मिल सकता है। और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news. धन्यवाद।